Chocolate boy नाम से मशहूर थे kumar gaurav, आज जी रहे हैं गुमनामी की जिंदगी।
Don't forget to click on bell icon to get all latest updates.
80 के दशक में chocolate boy के नाम से मशहूर kumar gaurav ने फिल्में तो बहुत की, लेकिन खुद को सफल सितारा नहीं साबित कर सके। बीते जमाने के सुपरस्टार राजेंद्र कुमार के बेटे kumar gaurav का असली नाम मनोज तुली है। वो अपने पिता की तरह बड़ा स्टार बनना चाहते थे, लेकिन दर्शकों ने उन्हें स्वीकार नहीं किया। kumar gaurav ने अपने करियर की शुरुआत love story film से की थी। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। इस फिल्म से कुमार के पिता राजेंद्र ने भी निर्देशन के क्षेत्र में कदम रखा था। इस फिल्म की सफलता से kumar gaurav रातों रात स्टार बन गए थे, लेकिन इसके बाद उन्होंने जितनी भी फिल्में की वो सभी बॉक्स ऑफिस पर ढेर हो गई। कुमार ने तेरी कसम, स्टार, लवर्स और फिर रोमांस जैसी फिल्में की, लेकिन सिवाय असफलता के उन्हें कुछ नहीं मिला। हालांकि उनकी तेरी कसम ने अच्छा परफॉर्म किया था। 1985 में उन्होंने नाम फिल्म में काम किया था, लेकिन इसकी सफलता का श्रेय संजय दत्त को दिया गया। बॉक्स ऑफिस पर लगातार नाकामयाबी के बाद kumar gaurav ने 90 के दशक में एक लंबा ब्रेक लिया। इसके बाद उन्होंने फिल्म कांटे में काम किया था, जो 2000 में रिलीज हुई थी। ये उनकी आखिरी हिट फिल्म थी, लेकिन उसमें मल्टी स्टार होने के कारण उन्हें तवज्जो नहीं मिली। निजी जिंदगी की बात करें तो kumar gaurav ने संजय दत्त की बहन namrata dutt से शादी की है। इन दिनों वो फिल्मी दुनिया से पूरी तरह दूर है। Bureau report, Indian Film History. For more interesting and updated Bollywood news, please subscribe Indian Film History YouTube channel.